श्रिलंका के वामपंथी निता अनुरा कुमारा दिशानाईके ने राश्रपती चुनाव में जीत दर्स की है। 55 साल के दिशानाईके नैशनल पिपल्स पावर यानि एन पीपी गडबंधन के प्रमुक है। पहले राउंड के वोटों की गिंती में किसी भी उमीदवार को 50 फीसद से अधिक वोट नहीं मिल पाए थे। इस राउंड में अनुरा दिशानाईके को 42.3 एक प्रतिशत और उनके प्रतिद्वन्दी रहे सजित प्रेमदासा को 32.76 फीसद ही वोट मिले थे। इस कारण चुनाव आयोग ने दूसरे दौर की गिंती शुरू की। जिसके बाद अनुरा दिशानाईके श्रिलंका के नौवे राश्रपती के रूप में चुने गए। विपक्षी नेता सजित प्रेमदासा दूसरे स्थान पर रहे। श्रिलंका में खानून के मुताबिक किसी भी उमिद्वार को जीतने के लिए 50 फीसद से अधिक वोटों की जरूरत होती है। देश में साल 2022 में बड़े पैमाने पर विरोज प्रदर्शन हुए थे। जिसके बाद गोटबाया राजपक्षे को राष्टपती पत से हटना पड़ा था, उसके बाद देश में राष्टपती पत के लिए बीते शनिवार पहली बार चुनाव हुए। श्रिलंका में साल 2024 का राष्टपती चुनाव वो चुनाव है जिसमें इतिहास में सबसे अधिक संख्या में यानि 38 उम्मिद्वारों ने चुनाव लड़ा। अनुरा कुमारा दिशानाईके ने मतदाताओं से भरष्टा चार विरोधी कठोर कदम उठाने और अच्छे प्रशाशन का वादा किया है। उनका ये संदेश उन मतदाताओं को लुभाने में काम्याब रहा जो संकट के बाद से ही व्यवस्थित बदलाव की मांग कर रहे हैं। जीत के बाद अपने एक संदेश में दिशानाईके ने कहा कि आखिर का जो सपना हमने सालों से देखा अब वो सच हो रहा है। इस अपने को साकार करने के पीछे हजारों लोगों का प्रयास है। मैं इसके लिए आप सभी को जितना भी धन्यवाद दूँ वो कम है। क्योंकि ये मेरी नहीं बलकि हम सभी की मेहनत का नतीजा है। ये जीत हम सभी की है।